नमस्कार दोस्तों, पश्चिम बंगाल में शुभेंदु अधिकारी ने जब से BJP ज्वाइन की है, वहाँ का राजनीतिक माहौल बेहद गर्मा गया है। और अब स्थिति ये बन गई है कि ममता बनर्जी को ये लग रहा है कि शुभेंदु अधिकारी उनके लिए बहुत बड़ा चैलेंज बन गए हैं। अभी जो ताज़ा घटनाक्रम है उसके बारे में आपको बताता हूँ। नंदीग्राम में एक बड़ी रैली का आयोजन अभी किया है हाल ही में 29 दिसंबर को शुभेंदु अधिकारी ने नंदीग्राम इलाके में, और वहाँ पर जो उन्होंने अपनी रैली की वो कायदे से एक रोड शो था, एक सभा स्थल के लिए वो लोग रोड शो में जा रहे थे और उन्हें रोकने के लिए BJP कार्यकर्ताओं और TMC के जो कार्यकर्ता थे उनके बीच में झड़पें हुई, हिंसा हुई, तोड़फोड़ हुई। और शुभेंदु अधिकारी का आरोप है कि ममता बनर्जी के कार्यकर्ताओं ने, TMC के कार्यकर्ताओं ने उनको रोकने की कोशिश की। इसके बावजूद भी उन्होंने रैली निकाली और उनका ये दावा है कि वो नंदीग्राम पहुंचने से एक किलोमीटर पहले ही सोनाचुरा इलाका है, वहाँ पर ये उनकी समर्थकों की बस पर हमला किया गया, बस क्षतिग्रस्त कर दी गई और इसमें पंद्रह भाजपा कार्यकर्ता बुरी तरह से घायल हो गए। इस पर शुभेंदु अधिकारी ने आक्रामक होते हुए ये कहा है कि इस पर जो है हम निपटेंगे और इनका मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। शुभेंदु अधिकारी ने यह भी कहा कि 2000 के पहले से ही जन आंदोलन में शामिल रहे हैं और सीपीआईएम के दंगाइयों से भी वो निपटते रहे हैं, अब TMC से भी निपट लेंगे। उन्होंने कहा है कि ये जो हमला है वो जिहादियों का एक संदेश है और उन्होंने कहा कि मैं इस तरह के हमलों को बर्दाश्त नहीं करूंगा। ये हमला 29 दिसंबर को दोपहर साढ़े ग्यारह बजे हुए और इसके बाद उन्होंने एक रोड शो निकाला। शुभेंदु अधिकारी ने कहा कि हमारे इस रोड शो में कई किलोमीटर तक भारी भीड़ मौजूद रही। आपको पता ही होगा कि ममता बनर्जी भी कुछ इलाकों में कल निकली थी और वहाँ पर उन्होंने सड़कों पर उतरकर प्रदर्शन किया था और लोगों से, लोगों के बीच गई थी। दूसरी ओर ममता बनर्जी को एक बड़ा चैलेंज दे दिया है शुभेंदु अधिकारी ने। शुभेंदु अधिकारी ने ऐलान किया है कि 8 जनवरी को वो एक बड़ी सभा आयोजित करेंगे नंदीग्राम में और उसमें एक लाख से ज़्यादा लोगों की भीड़ भाग लेगी। और उन्होंने कहा है कि हम ममता बनर्जी को और TMC को दिखा देंगे कि हमारी हैसियत पश्चिम बंगाल में क्या है। ऐसा उन्होंने क्यों किया है? दरअसल हुआ ये कि इस इलाके में 7 जनवरी को ममता बनर्जी एक रैली करने वाली थी और जो ममता बनर्जी रैली करने वाली थी वहाँ पर जो आपको बताऊं कि 2007 में जो नंदीग्राम में आंदोलन हुआ था उसमें कुछ प्रदर्शनकारी शहीद हुए थे। आपको पता ही होगा कि किस तरीके से किसानों के भू अधिग्रहण का जो मामला चल रहा था 2007 से 2010-11 के बीच में, तो वहाँ पर शुभेंदु अधिकारी ममता बनर्जी के साथ मिलकर संघर्ष कर रहे थे TMC की तरफ से। और आपको याद होगा जब टाटा नैनो की फैक्ट्री वहाँ से उठकर किस तरीके से गुजरात गई थी और उस आंदोलन में शुभेंदु की बड़ी भूमिका थी, क्योंकि शुभेंदु उस इलाके में बहुत प्रभाव रखते हैं। उसमें 7 जनवरी 2007 को भरत, शेख सलीम और विश्वजीत, ये तीन लोग शहीद हुए थे। और यहाँ पर जो हुआ था घटनाक्रम ये था कि नंदीग्राम में एक रासायनिक केंद्र स्थापित करने के लिए एक स्पेशल आर्थिक क्षेत्र जिसे एस ई जेड कहते हैं, स्पेशल इकोनॉमिक जेल जोन, उसका भूमि अधिग्रहण करने के लिए जो वाम दलों की सरकार थी वो वहाँ पर काम कर रही थी और वहाँ पर पुलिस ने गोलीबारी कर दी थी और उसमें 11 लोग मारे गए थे। उन शहीदों की याद में ममता बनर्जी हर साल 7 जनवरी को एक कार्यक्रम का वहाँ आयोजन करती हैं और अपने उन साथियों को याद करती हैं जिन्होंने उनके लिए कुर्बानियाँ दी थी। शुभेंदु अधिकारी भी उस समय ममता के साथ हुआ करते थे। शुभेंदु अधिकारी अभी हाल ही में BJP में आए हैं, परिवहन मंत्री थे ममता बनर्जी के। और ममता बनर्जी के जो भतीजे हैं अभिषेक बनर्जी, सांसद हैं, युवा मोर्चे के अध्यक्ष हैं वहाँ पर आ, ममता की पार्टी की, तो उनकी वजह से आए हैं। शुभेंदु के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। अलबत्ता 7 जनवरी 2021 में ममता वहाँ जो कार्यक्रम करने वाली हैं, श्रद्धांजलि सभा, उसको उन्होंने अचानक ही स्थगित कर दिया गया। और उसको स्थगित करने की वजह ये बताई गई है कि वहाँ पर जो कार्यक्रम के संयोजक हैं और लोकल विधायक हैं TMC के, अखिल गिरी, वो कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं। इसी वजह से उनको इस कार्यक्रम को स्थगित कर दिया गया है। लेकिन शुभेंदु ने इसे बड़ा चैलेंज दिया है। शुभेंदु अधिकारी ने कहा है कि ममता बनर्जी घबरा गई हैं और उन्हें लग रहा है कि अब उनके कहने पर लोगों की भीड़ नहीं जुटेगी, इसलिए उन्होंने ये रैली स्थगित कर दी है। केवल एक छोटे से कर, जो छोटे से कार्यकर्ता को कोरोना पॉजिटिव हो जाने की वजह से आप इतना बड़ा कार्यक्रम कैसे रद्द कर सकते हैं जो कि हर साल होता रहा है। तो शुभेंदु अधिकारी अब ये दिखाना चाहते हैं कि वो कितने बड़े नेता हैं इस इलाके में, इसलिए उन्होंने ऐलान किया है कि 8 जनवरी को 1 लाख लोगों की भीड़ यहाँ जुटेगी और वो कार्यक्रम करके मानेंगे।
इस सारे घटनाक्रम से ये साफ हो गया है कि ममता बनर्जी को चैलेंज करने के लिए उन्हीं का पुराना शिष्य शुभेंदु अधिकारी अब BJP का मुख्य हथकंडा बनता जा रहा है। और आपको मैं बताऊं कि अभी 29 दिसंबर को शुभेंदु अधिकारी BJP ज्वाइन करने के बाद पहली बार नंदीग्राम इलाके में गए। यहाँ उनका प्रभाव है, यहाँ रेयापाड़ा में उनका दफ्तर है, वहाँ पर उन्होंने शिरकत की, एक धार्मिक कार्यक्रम में पदयात्रा में भी भाग लिया, यहाँ लोगों से मिले, कार्यकर्ताओं से मिले शुभेंदु, और उन्होंने ये कहा कि हम यहाँ पर 2021 में BJP की सरकार बनने जा रही है। दूसरी ओर तृणमूल congress ने शुभेंदु अधिकारी और उनके परिवार के खिलाफ कार्रवाइयाँ शुरू कर दी हैं। तृणमूल congress ने शुभेंदु अधिकारी के भाई सौमेंदु को कार्रवाई की है, उनको कांठी म्यूनिसिपैलिटी के प्रशासनिक के पद से हटा दिया गया है। और ये भी सुनने में आ रहा है कि शुभेंदु अधिकारी का पूरा परिवार TMC से अब BJP की तरफ शिफ्ट हो सकता है। आपको पता ही होगा कि उनका एक भाई और पिता भी सांसद हैं TMC के, और अधिकारी परिवार एक बड़ा राजनीतिक घराना है पश्चिम बंगाल का। सुनने में ये आ रहा है कि बहुत जल्द ये लोग BJP ज्वाइन कर सकते हैं। अब फिलहाल कुल मिलाकर कहानी ये चल रही है कि आमने सामने हो गए हैं शुभेंदु अधिकारी और ममता बनर्जी। ममता बनर्जी ने 7 जनवरी की कार्यक्रम को स्थगित कर दिया, लेकिन शुभेंदु अधिकारी ने दावा किया है कि हम 8 जनवरी को एक बड़ा कार्यक्रम करेंगे और इसमें हम 1 लाख लोगों की भीड़ जुटाएंगे। ये बहुत बड़ा चैलेंज है और साथ ही ये रैली ये भी तय करने जा रही है कि शुभेंदु अधिकारी को लेकर BJP ने कोई गलती तो नहीं की है। लेकिन मुझे लगता है कि शुभेंदु अधिकारी वो काम करने जा रहे हैं जो काम अभी तक पश्चिम बंगाल में किसी ने नहीं किया, और ये काम होगा ममता बनर्जी के राज में उन्हीं को चैलेंज करना। ममता बनर्जी इस समय फिक्स की पोजीशन में हैं, राजनीतिक हालात में घिरी हुई हैं। उन्हें लग रहा है कि BJP उन्हें चैलेंज कर रही है, BJP धीरे-धीरे उनके सदस्यों को तोड़ रही है। हालांकि ममता बनर्जी ये कह रही हैं कि इन लोगों के जाने से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता और ये मेरे लिए बेकार हो चुके थे, लेकिन जो 8 जनवरी का कार्यक्रम है शुभेंदु का, जिसमें उन्होंने दावा किया कि 1 लाख की भीड़ जुटेगी, अगर वो कामयाब रहा तो ममता बनर्जी की कुर्सी हिल जाना तय है। इस कार्यक्रम पर हमारी नज़र बनी रहेगी और इससे पहले शुभेंदु अधिकारी की सारी गतिविधियों पर हम नज़र बनाए रखेंगे। आप पश्चिम बंगाल के बेस्ट वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, डोंट मिस, क्योंकि बहुत जल्द मैं एक और नया चैनल शुरू करने जा रहा हूं और उसमें आप लोग भी मेरे वीडियोज़ का हिस्सा बन सकते हैं। अपडेट्स के लिए मेरे अगले वीडियोज़ देखते रहिए, देखते रहिए harsh kibaatlive. नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।